जय माता रानी दोस्तों, मैं नीता आपके अपने चैनल neeta Vikram में आपका स्वागत करती हूँ। माँ जगदम्बा के नाम का जयकारा लगाएं, कमेंट सेक्शन में जय माता रानी, ओम नमो भगवते वासुदेवाय अवश्य लिखिए। श्री हरि विष्णु माँ लक्ष्मी की कृपा से काम बनेंगे और जीवन में सुख सौभाग्य की प्राप्ति होगी। सबसे पहले मैं आपको बताने वाली हूँ एकादशी का व्रत आपको कब रखना है। दोस्तों, उत्पन्ना एकादशी आ गई है। मार्गशीर्ष मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी को उत्पन्ना एकादशी कहते हैं। इस वर्ष उत्पन्ना एकादशी का व्रत 11 दिसंबर 2020 की तारीख को रखा जाएगा। जो लोग एकादशी व्रत प्रारंभ करना चाहते हैं, शुरू करना चाहते हैं अथवा एकादशी का उद्यापन करना चाहते हैं, यानी शुरू करना और ख़त्म करना, दोनों ही स्थिति में सबसे उत्तम बताया गया है। तो आप लोग भी पापों का नाश करने वाला और पुण्य फल देने वाला एकादशी का व्रत 11 दिसंबर 2020 की तारीख से शुरू कर सकते हैं। इसका विस्तार में वीडियो, अगला वीडियो आने वाला है तो वो ज़रूर देखिए। आज हम बात करने वाले हैं गुरुवार के विषय में। 10 दिसंबर 2020 की तारीख को मार्गशीर्ष मास का गुरुवार का दिन है। कृष्ण पक्ष की दशमी तिथि है। दिन में बारह बज के पंद्रह मिनट से एकादशी तिथि का प्रारंभ हो जाएगा। गुरुवार का दिन विष्णु भगवान और लक्ष्मी जी का प्रिय दिवस होता है। इस दिन पे आपको केले के पेड़ के साथ एक विशेष उपाय करना है जिससे आपके जीवन में बहुत बड़े परिवर्तन हो सकते हैं, आपका सुख सौभाग्य बढ़ सकता है। साथ ही साथ गौ माता को एक ऐसी चीज़ आपको ज़रूर खिलानी है जिससे कि आपका गुरु ग्रह मजबूत होगा, नौकरी अच्छे से मिल सकती है, धन बढ़ेगा, मान सम्मान बढ़ेगा, विवाह संबंधी दिक्कतें दूर होंगी। जल्दी से neeta vikram channel सब्सक्राइब करें। वीडियो के नीचे बने हुए लाल रंग के सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करिए और बाजू में बनी हुई घंटी और बेल के आइकन को प्रेस करिए। इससे आपको पूजा पाठ संबंधी सब जानकारी निःशुल्क प्राप्त होंगी। आज का वीडियो पसंद आता है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करिए जिससे कि आपको पूजा पाठ का पुण्य लाभ ज़रूर प्राप्त हो। गुरुवार, दोस्तों गुरुवार का दिन आपके जीवन को बहुत बदल सकता है, आपको मान सम्मान दिला सकता है, आपका जीवन ज्ञान से भरपूर हो सकता है। आपके जीवन में आप कई तरह के जो रोग हैं, पेट संबंधी या लीवर संबंधी बीमारियां हैं, उनको दूर करता है गुरुवार का दिन। गुरुवार का दिन विशेष दिन होता है। इस दिन पे श्री हरि विष्णु का आशीर्वाद है। जो लोग इस दिन विशेष उपाय करते हैं, पूजा पाठ करते हैं, उनके जीवन में सफलता आती है, उनका वैवाहिक जीवन बहुत अच्छा होता है। तो अभी मैंने आपको बताया गुरुवार से संबंधित विशेष बातें, जैसे कि जिनका गुरु ग्रह कमजोर होता है उन्हें पेट संबंधी रोग होते हैं, लिवर के रोग होते हैं।
उनका लोग मान सम्मान नहीं करते। ऐसे लोग बहुत ज़्यादा अहंकारी होते हैं, लोग आपके साथ अच्छा व्यवहार नहीं करते, कारण ये है। तो आप हमेशा अपने गुरु ग्रह को बैलेंस करें, अपना व्यवहार अच्छा रखें। कभी यदि आपको ये लगता है कि आपने अहंकार के कारण किसी की निंदा करी है, किसी की बुराई करी है, तो ये कार्य मत करिए, क्योंकि यह आपके गुरु ग्रह को खराब कर देगा। अब हम बात करते हैं गुरुवार के दिन क्या करें जिससे कि आप मालामाल हो जाएं, आपके पास धन आए, मान सम्मान बढ़े और आपकी लोग प्रशंसा भी करें। गुरुवार का दिन आपको धनी बनाता है, कैसे बनाता है ये जानते हैं। गुरुवार के दिन पे आप अपने घर में सुबह के समय जल्दी उठें और सूर्य देव को जल ज़रूर दें। जिस घर में लोगों का गुरु ग्रह और सूर्य ग्रह अच्छा होता है वहाँ मान सम्मान आता है और धन की दिक्कतें नहीं होती। इस प्रकार पूजा पाठ करें। फिर अपने पूजा के मंदिर में जाएं, श्री हरि विष्णु माँ लक्ष्मी की भक्ति के साथ पूजन करें। उनके लिए पीले रंग के पुष्प लेके आएं, उन्हें पीले रंग के वस्त्र पहनाएं और केले की मिठाई या फिर केले से बनी हुई कोई चीज़, केला खासतौर पे आप उन्हें प्रसाद में ज़रूर चढ़ाएं। तुलसी दल ले लें, तुलसी दल के साथ भगवान विष्णु को प्रसाद या भोग अर्पित करने से वह शीघ्र प्रसन्न होते हैं और आपकी जो भी मनोकामना है उसे पूर्ण कर देते हैं। इस दिन पे विष्णु भगवान माँ लक्ष्मी का पूजन करते हुए मंत्र जाप ज़रूर करें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ये मंत्र आप लिख सकते हैं, या फिर गुरु ग्रह को ठीक करने का मंत्र है ओम गुं गुरुवे नमः। यह मंत्र आप 108 बार, 1008 बार, जितनी बार आपसे हो सके बोलें। यदि घर में बहुत कलह रहती है, लोग बाग एक दूसरे के बारे में बुरा सोचते हैं, अच्छा वातावरण नहीं होता, तब भी ये मंत्र अचूक काम करता है, घर की कलह का नाश करता है और घर के लोगों में तरक्की होती है। ओम गों गुरुवे नमः, ये मंत्र आप जाप करिए। यदि आपके घर के आसपास कहीं मंदिर हो और वहाँ केले का पेड़ हो, केले के पेड़ की जड़ में आप पानी ज़रूर दें। मंदिर ना हो तो किसी बाग बगीचे में जहाँ केले का पेड़ लगा हो उस पानी में आप क्या करें, एक लोटा जल लें, उसमें थोड़ी सी हल्दी डाल लें, थोड़ा गुड़ और चने की दाल डालें। ये पानी आपके जीवन को बदल सकता है, क्योंकि इस प्रकार से पूजन करने से श्रीहरि विष्णु प्रसन्न होते हैं और आपके घर में दुख दारिद्र का नाश कर देते हैं। आप केले की जड़ का पूजन करें और मंत्र जाप ज़रूर करें, क्योंकि मंत्र जाप से आपको उत्तम फलों की प्राप्ति होती है। ओम गुं गुरवे नमः, इस तरह कहते हुए केले की जड़ में पानी दें। हो सके तो वहाँ दीपक जलाएं। जो लोग गुरुवार का व्रत करते हैं वह इसी विधि से व्रत करें, पूजन अर्चन करें और भगवान से प्रार्थना करें, हे श्री हरि विष्णु माँ लक्ष्मी, हमारे घर में सुख सौभाग्य की प्राप्ति हो, हमें श्री की प्राप्ति हो, इस प्रकार का आशीर्वाद हमें दीजिए।
साथ ही साथ आप यदि चाहते हैं आप तरक्की करें, आपके जीवन में जो परेशानियां अभी चल रही हैं वो दूर हो जाएं, तो इसके लिए गौ माता को विशेष चीज़ खिलानी है। ये विशेष चीज़ ज़मीन के अंदर जो चीज़ें उगती हैं, जैसे कि ज़मीन के अंदर आलू उगता है, गाजर उगती है, ये चीज़ आप गौ माता को ज़रूर खिलाएं या फिर इन चीज़ों का आप दान करें। गौ माता को जब आप आलू खिलाएंगे तो आप उसको काट के उसके ऊपर थोड़ी हल्दी बुरक दें और गौ माता को यह आलू खिलाएं। राहु के कारण, किसी और ग्रह के कारण यदि आपके गुरु ग्रह पे खराब प्रभाव पड़ रहा है तो वह प्रभाव ठीक होगा और आपको आराम मिलेगा और आप तरक्की कर पाएंगे। कई बार ऐसा होता है हमारी कुंडली में ग्रहों की स्थिति ऐसी होती है कि कोई दूसरे ग्रह गुरु ग्रह पे बुरा प्रभाव डालने लगते हैं, जिसके कारण हमें गुरु ग्रह के कारण अच्छे परिणाम नहीं मिलते। तो यहाँ पे यह स्थिति में सुधार आएगा और आपके जीवन में आप जो मनचाही तरक्की करना चाहते हैं उसमें ईश्वर आपकी मदद करेंगे। दोस्तों, इस कलयुग में कोई सहारा नहीं है। जो लोग ईश्वर के प्रति भक्ति रखते हैं और सच्ची आस्था के साथ अपने इन छोटे-छोटे उपायों को करके प्राणियों की सेवा करते हैं, उन्हें ही देवत्व का स्थान प्राप्त होता है। अब जहाँ देवत्व के स्थान की बात होती है वहाँ बात आती है मंदिर की। मंदिर भगवान का घर होता है। जब हम किसी के घर जाते हैं तो वो हमारी बात को बहुत ध्यान से सुनता है। तो गुरुवार के दिन जो लोग अपनी कैसी भी परेशानी लेके भगवान के घर जाते हैं यानी मंदिर जाते हैं, और ये नहीं है कि आप गए, आपने भगवान के पैर छुए और आप घर वापस आ गए, इसे मंदिर जाना नहीं बोलते। जब हम किसी के घर जाते हैं, हम उसके साथ बैठते हैं, उस पे उसकी बातें सुनते हैं और उससे बातें कहते हैं। तो मंदिर जाने का यहाँ ये तात्पर्य है कि जो मंदिर है आप उस मंदिर में जाएं, भगवान के पैर आप बाद में छुइए, पर पहले वहाँ बैठिए, थोड़ी देर अपने चित्त को शांत रखिए। खुद भगवान आपको अपने आश्रय में लेंगे और जो आपके भाव हैं उन्हें शुद्ध करेंगे, आपको रास्ता दिखाएंगे, आपके लिए क्या सही है क्या गलत है। 15 से 20 मिनट शांति के साथ बैठ सकते हैं तो बैठिए, क्योंकि मन इतना चंचल होता है, वो बोलेगा नहीं ये काम है, घर जाना है, खाना बनाना है, घर जाना है, बच्चों के साथ बात करनी है, घर जाना है, फ़ोन पे ये चीज़ देखनी है। नाना प्रकार के विचार आपके मन को भ्रमित करेंगे, पर यदि आप एकाग्रचित हो पाएँ क्षण भर के लिए ही, मैं यहाँ पे 15-20 मिनट में कितनी बात कर रही हूँ, क्षण भर की, यानी एक मिनट भी यदि आप भगवान को याद कर पाएँ मंदिर में बैठ के, तो वो आपसे मिलेंगे और आपके दुखों को हर लेंगे। इस प्रकार से दोस्तों ये छोटे-छोटे उपाय आपके गुरु ग्रह को इतना बल देंगे कि आपके जीवन की बड़ी बड़ी परेशानियां दूर होंगी। जो लोग अपने जीवन में सामर्थ्य रखते हैं, मंदिर में शुद्ध देसी घी का दान करें, मंदिर में हल्दी का दान करें, मंदिर में पीले फलों का दान करें। ज़्यादा यदि आप सामर्थ्य रखते हैं तो ब्राह्मण देव के लिए पीले रंग के वस्त्रों का दान करिए। आपके जीवन में गुरु ग्रह आपको धनवान बनाएगा, गुरु ग्रह आपके वैवाहिक जीवन को सुखी बनाएगा। अहंकार का त्याग करके, दूसरों की निंदा न करके अपने गुरु ग्रह को मजबूत करने का यह उपाय गांठ बांध लीजिए। केवल गुरुवार के दिन ही नहीं, सभी दिनों में आपके गुरु ग्रह को मजबूत बनाने का ये एक अचूक तरीका है। इन उपायों को करिए, देखिएगा महीने भर में आपके जीवन में एक बड़ा अंतर दिखाई देगा। मार्गशीर्ष का महीना कृष्ण जी का भक्ति का महीना है। कृष्ण भगवान अपने भक्तों को कभी भी दुख में नहीं देख सकते। ऐसा कहते हैं कृष्ण की भक्ति करने वाले सदैव प्रसन्न रहते हैं। तो आप भी प्रसन्न रहिए, सुखी रहिए, ऐसी मैं कामना करती हूँ। गुरुवार के दिन इन विशेष कार्यों को करिए और neeta vikram channel से सदैव जुड़े रहिए। माता रानी के नाम का जयकारा लगाएं, ओम नमो भगवते वासुदेवाय महामंत्र का जाप करते रहें। जय माता रानी दोस्तों।